दोस्तों, हाल ही में ही हमारी सेना ने एक ऐसे Defence system को खरीदने की पूरी तैयारी कर ली है जो three in one defence system होने वाला है। और हमारे इस Defence system के सामने चाइना और पाकिस्तान के शक्तिशाली से शक्तिशाली कामिकाजी ड्रोन और स्वान ड्रोन के झुंड भी अपने घुटने टेक देंगे। तो जैसा कि आप सभी जानते ही हो कि इस समय तुर्की और चाइना लगातार पाकिस्तान को अपने घातक से घातक ड्रोन देने में लगे हुए हैं। इन ड्रोनों की मदद से पाकिस्तान आए दिन ही भारत के अंदर हथियारों की तस्करी करता है और कई नशीले पदार्थ भी पाकिस्तान की तरफ से भारत में भेजे जाते हैं। लेकिन अब ऐसा करना पाकिस्तान को बहुत ही ज्यादा मुश्किल होने वाला है। अब पाकिस्तान चाहकर भी ऐसा कुछ नहीं कर पाएगा। अब सभी के याद ही होगा, जब से हमारे जम्मू बेस पर हमला हुआ है, जभी से ही हमारी सेना ने एक बार ठान ली थी कि अब पाकिस्तान के इन चिंदी ड्रोनों को काफी सीरियस लेना होगा और उसके बाद ही हमारे सेना के लिए सॉफ्ट किल Defence system को बनाया गया, उसके बाद लेजर बेस्ड Defence system को बनाया गया और अब फाइनली हमारी सेनाओं के लिए हार्ड किल Defence system भी बनाया जा रहा है। जो Defence system होने वाला है, इसको एक व्हीकल पर माउंट किया जाएगा, जिसको स्पेशली दुश्मन देशों के स्वार्म ड्रोनों को काउंटर करने के लिए खरीदा जाएगा, जिसकी प्रोसेस भी अब शुरू कर दी गई है। और जो ये Defence system होने वाला है, इस Defence system की सबसे खास बात यह होगी कि इसमें चौसठ मिसाइलें लगी होंगी, यानी कि हमारे इस Defence system के अंदर आयरन डोम से चार गुना मिसाइलें लगी होंगी। ये Defence system दूसरे Defence system से कनेक्ट होगा, यानी कि इस Defence system में टोटल तीन Defence system होने वाले हैं। पहले Defence system की मदद से दुश्मन देशों के ड्रोनों को सॉफ्ट किल किया जाएगा, यानी कि उन ड्रोनों की फ्रीक्वेंसी को जैम कर दिया जाएगा, जिसके बाद ड्रोन ऑटोमेटिक ही जमीन पर आकर गिर जाएगा। और जो दूसरा सिस्टम होगा उसकी मदद से हम ऑटोनोमस ड्रोनों को काफी इजीली मारकर गिरा देंगे और इस कारनामे को लेजर करेगी। ड्रोनों को हार्ड किल करने के लिए इसमें चौसठ मिसाइलों वाला एक लॉन्चर लगा होगा, जिसकी मदद से हम एक साथ दुश्मन देश के चौसठ ड्रोनों को मारकर गिरा सकेंगे। और जो इस Defence system का व्हीकल होने वाला है, इस पर थ्री डी ऐसा रेडार लगा होगा, जो काफी आसानी से लो रडार क्रॉस सेक्शन वाले ड्रोनों का भी पता लगा सकेगा। इस Defence system की रेंज की बात की जाए तो इस Defence system का जो ये रेडार होने वाला है, इसकी ट्रैकिंग रेंज 8 किलोमीटर के आसपास होने वाली है। और ये defence system 0.01 square metre वाले ड्रोनों का भी काफी आसानी से पता लगा सकता है। और इस Defence system के अंदर जो मिसाइलें लगी होंगी, उस मिसाइल की रेंज 2.5 किलोमीटर होने वाली है। और आप सभी के ये बात भी याद ही होगी, अब से कुछ ही दिनों पहले इस तरीके के Defence system को हमारी प्राइवेट कंपनी यानी कि इकोनॉमिक एक्सप्लोसिव लिमिटेड ने बनाकर भी तैयार कर रखा है। इस Defence system का नाम भार्गवास्त्र है।
जो हमारी सेना ये Defence system लेने वाली है, इसको मेक टू कैटेगरी के तहत लिया जाएगा, यानी कि जो भी कंपनी हमारी सेना को इस Defence system को देगी, उस कंपनी को इस Defence system को बनाने में खुद ही पैसा खर्च करना होगा। और उम्मीद इस बात की की जा रही है कि इकोनॉमिक एक्सप्लोजिव लिमिटेड की तरफ से अपने भार्गव अस्त्र नाम के Defence system को हमारी सेना को दिया जा सकता है। और अब आप ही कमेंट कर कर बता सकते हैं कि हमारी सेनाओं के पास इस तरीके के कितने Defence system होने चाहिए। इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video, have a good day.